जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel ShivaOnlineClasses में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे हमेशा की तरह वो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। तो आप इंडियन आर्मी की किसी भी ट्रेड की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए ये वीडियो बनाई गई है। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा समय ना लेते हुए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। लेकिन उससे पहले दोस्तों आपको बता दें कि 8272029919 हमारा whatsapp नंबर है। अगर आपके पास में इंडियन आर्मी की किसी भी ट्रेड का कोई भी क्वेश्चन पेपर है तो आप हमें इस whatsapp नंबर पर सेंड जरूर करें। तो क्वेश्चन नंबर वन है दोस्तों हमारा, the filament of an electric bulb is made of. बिजली के बल्ब का फिलामेंट किसका बना होता है? तो बिजली का जो बल्ब होता है उसका फिलामेंट किसका बना होता है? तो दोस्तों फिलामेंट बना होता है टंगस्टन का, यानी कि ऑप्शन बी क्वेश्चन नंबर वन का करेक्ट आंसर है। दोस्तों वीडियो को पूरा देखा करें क्योंकि हो सकता है मैं कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लास्ट में डालूं, या फिर वैसे दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इस वीडियो में सभी के सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं, तो ऐसा कुछ नहीं है कि लास्ट और फर्स्ट, लेकिन एक भी क्वेश्चन अगर आपसे छूट गया हो सकता है वही क्वेश्चन आपको एग्जाम में मिले जो इसके लिए आप ना कर पाएँ। तो वीडियो को पूरा देखा करें, सात से आठ मिनट की वीडियो होती है ओनली। तो क्वेश्चन नंबर टू है दोस्तों, marsh gas is also known as. Marsh gas को किस नाम से भी जाना जाता है? तो दोस्तों मार्श गैस के लिए जाना जाता है मीथेन नाम से, ठीक है। तो ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर थ्री। और क्वेश्चन नंबर थ्री है दोस्तों, LPG consist of mainly. LPG में मुख्य रूप से होते हैं। तो दोस्तों मीथेन, ब्यूटेन और प्रोपेन, ये जो तीनों गैसें हैं वो एलपीजी में मुख्य रूप से होती हैं, ठीक है। तो ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। और इनमें से भी दोस्तों अगर बिल्कुल मेनली पूछा जाए तो ब्यूटेन और प्रोपेन ही होती हैं, लेकिन यहाँ पर मीथेन, ब्यूटेन और प्रोपेन तीनों ऑप्शन दिए गए हैं, तो आपको इसी ऑप्शन पे जो है वो टिक लगाना है। क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ चलते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर फोर है हमारा, मिताली राज का संबंध किस खेल से है? Mithali Raj is related to which sport? तो दोस्तों आपने पता होगा अगर आपने क्रिकेट देखते होंगे कि मिताली राज इंडियन महिला क्रिकेट टीम की कैप्टन थी, ठीक है। तो ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का सही आंसर है। मिताली राज का संबंध किस खेल से है? क्रिकेट से है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number five. Question number five है दोस्तों, गुब्बारों में कौन सी गैस भरी जाती है? तो गुब्बारों में दोस्तों भरी जाती है हीलियम गैस। तो ऑप्शन बी क्वेश्चन नंबर फाइव का एकदम करेक्ट आंसर है।
चलिए अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स, मीनाक्षी मंदिर स्थित है। मीनाक्षी मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों मीनाक्षी मंदिर कहाँ पर स्थित है? तमिलनाडु में। तो ऑप्शन ए क्वेश्चन नंबर सिक्स का एकदम सही आंसर है। दोस्तों ये सभी क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं और आपके एग्जाम में काफ़ी बार रिपीट हो चुके हैं, ठीक है। तो एक एक क्वेश्चन को बहुत ध्यान से पढ़ा करें, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन है, which colour has maximum wavelength, ठीक है। किस तरंग का तरंग दैर्घ्य, सॉरी किस रंग का तरंग दैर्घ्य अधिकतम होता है? तो आप सभी को पता होगा, काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है, लेकिन सिंपल के साथ साथ रिपीटेबल क्वेश्चन है, ठीक है। तो दोस्तों रेड यानी कि लाल रंग का जो तरंग दैर्घ्य होता है वो सबसे अधिक होता है। अब चलते हैं आज के अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर एट, यदि वायुमंडल ना होता, यदि वायुमंडल ना हो तो पृथ्वी से आकाश किस रंग का दिखाई देगा, ठीक है। If there is no atmosphere what colour will the sky appear from the earth. तो दोस्तों अगर वायुमंडल ना हो तो पृथ्वी से आकाश का जो रंग है वो कैसे दिखाई देगा? काला दिखाई देगा। तो ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। ओके, आप चलते हैं आज के अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर नाइन। और क्वेश्चन नंबर नाइन है दोस्तों, what is the chemical name of C twelve H twenty two and O eleven, ठीक है। C twelve H twenty two O eleven का रासायनिक नाम क्या है? तो दोस्तों इसका नाम है शुगर यानी कि चीनी। अब चलते हैं दोस्तों आज के अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर टेन। तो क्वेश्चन नंबर टेन है दोस्तों हमारा, गौतम बुद्ध के गुरु कौन थे? Who was the teacher of Gautam Buddha. तो गौतम बुद्ध के दोस्तों गुरु कौन थे, आपको यहाँ पर बताना है। तो गौतम बुद्ध के गुरु कौन थे? गौतम बुद्ध के गुरु थे दोस्तों अलारा कलाम। तो ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। चलिए अब चलते हैं आज के अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर इलेवन। क्वेश्चन नंबर इलेवन है दोस्तों, गायत्री मंत्र कहाँ से लिया गया है? तो गायत्री मंत्र कहाँ से लिया गया है? ऋग्वेद से। तो ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का सही आंसर है। अब चलते हैं दोस्तों आज के अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन है हमारा, who is known as light of Asia, किसे लाइट ऑफ एशिया के नाम से जाना जाता है, ठीक है। ऑप्शंस आपके सामने हैं, तो आपको बताना है कि लाइट ऑफ एशिया के नाम से किसे जाना जाता है। तो दोस्तों लाइट ऑफ एशिया के नाम से जाना जाता है महात्मा बुद्ध यानी कि गौतम बुद्ध के लिए। तो ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का सही आंसर है। अब चलते हैं दोस्तों आज के अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर थर्टीन। और क्वेश्चन नंबर थर्टीन है आपका, Which soldier started the revolt of 1857? किस सैनिक ने अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह आरंभ किया था? तो दोस्तों आप सभी को पता होगा कि मंगल पांडे ने अठारह सौ सत्तावन का जो है वो विद्रोह आरंभ किया था। तो ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, headquarter of ISRO is, ISRO का मुख्यालय कहाँ पर है? तो इसरो का मुख्यालय कहाँ पर है दोस्तों? बेंगलोर में। तो ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का सही आंसर है। अब चलते हैं आज के अगले क्वेश्चन और आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन। ठीक है, आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों, विटामिन ई का रासायनिक नाम क्या है? तो दोस्तों विटामिन ई का जो रासायनिक नाम है वो है आपका टोकोफेरोल। तो ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का सही आंसर है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। आप देख सकते हैं वीडियो कितनी देर की हुई है, ओनली सिक्स मिनट की। ठीक है, तो सिक्स मिनट की वीडियो या फिर सेवन मिनट से ज़्यादा की वीडियो नहीं होती है। वीडियो को पूरा जरूर देखा करें और वीडियो को देखने के बाद में अपने दोस्तों के साथ में भी शेयर जरूर किया करें। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं व्हाट्सअप नंबर आपने नोट कर लिया होगा, अगर नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए। मैं एक बार फिर से बोल रहा हूँ, eight two seven two zero two double nine one nine मेरा व्हाट्सअप नंबर है। आप कोई भी सवाल मुझसे पूछना चाहते हैं तो पूछ सकते हैं। तो चलिए दोस्तों कल फिर मिलेंगे एक और वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।